अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम infinite limits की बात करेंगे और इसके लिए एक्सरसाइज 2.6 के क्वेश्चन नंबर 53 से 58 तक सोल्व करने वाले हैं। इन क्वेश्चंस में आपको डिफरेंट नंबर्स पर लेफ़्ट और राइट limits वैल्यूएट करनी है और आपके पास फंक्शन जो है वो infinity को, अगर प्लस infinity को या माइनस infinity को अप्रोच करेगा। इनको कहा जाता है infinite limits. ठीक है, तो अगर आप पहले दो सवाल अच्छे से समझ लेते हैं तो बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। बस इसमें आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है लेफ़्ट और राइट limits के हवाले से। तो क्वेश्चन नंबर 53 के बेसिकली चार पार्ट्स हैं। पहले पार्ट में टू पे राइट, देन टू पे लेफ़्ट, इसी तरह से फिर माइनस टू पे राइट और देन माइनस टू पे लेफ़्ट। ठीक है, ये चार limits हम वन बाय वन फाइंड करने वाले हैं। सो, अगर पहले क्वेश्चन में पहले पार्ट की बात की जाए जिसमें आपके पास है जी limit x approaches two from right side one over x square minus four, ये फंक्शन है। देखें डायरेक्टली अगर आप टू लगा देते हैं तो वो one over two square minus four, four minus four zero बन जाएगा, लेकिन इससे हमें अपने साइन के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी। उसका तरीकाकार फिर ये होगा कि आप अपने फंक्शन को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें, चीज़ें आपको थोड़ी और दिखने लगेंगी और आप आसानी से ये फ़ैसला कर पाएंगे कि इसका आंसर में पॉजिटिव infinity आ रहा है या नेगेटिव infinity आ रहा है। सो एक्स स्क्वायर माइनस फोर पे अगर आप फॉर्मूला लगाते हैं वो ये स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर वाला, तो आप इसको लिख सकते हैं x minus two multiply x plus two. ठीक है, ऑल राइट। अब देखिए ज़रा, टू पे राइट साइड से अप्रोच करने का मतलब है टू से कोई बड़ा नंबर होगा, एग्जैक्टली टू नहीं होता, limit का हरगिज़ मतलब टू नहीं होता। तो ये तो राइट limit है, राइट की limit का मतलब है टू से बड़ा नंबर, कोई भी बड़ा, ये मैटर नहीं करता कितना बड़ा, टू पॉइंट ज़ीरो वन ले सकते हैं आप, मज़ीद करीब आके टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन ले सकते हैं। ठीक है, एक्चुअली में हम पुट टू को ही कर रहे हैं, बट यहाँ से आपने साइन के बारे में पता लगाना है, तो आपके पास आंसर में यही आएगा two minus two and two plus two, ऐसे ही है। तो आप बेसिकली ये वाला जो limit लगा रहे हैं कि टू को राइट से अप्रोच कर रहे हैं, बड़ा नंबर होगा, तो बड़े में से छोटा माइनस करें तो आंसर पॉजिटिव आता है, तो इसका आंसर इस ज़ीरो की वजह से पॉजिटिव infinity आएगा। क्लियर है ना? बस इसी चीज़ का आपने आगे भी ख्याल करना है। अब आ जाएं टू की लेफ़्ट limit पे, limit x approaches two from left side, function अब बजाय कि मैं ये लिखूँ, मैं डायरेक्टली अपना x minus two x plus two वाला लिखूँगा।
x plus two, ठीक है। टू को लेफ़्ट से अप्रोच करने का मतलब है आप वन पॉइंट नाइन मज़ीद करीब जाएंगे वन पॉइंट नाइन नाइन आ जाएगा, मज़ीद करीब होते जाएंगे तो one point nine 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 कुछ इस तरह से आएगा, टू से छोटा नंबर रहेगा। तो जब आप इधर टू से छोटा नंबर लगाएंगे तो माइनस साथ में आ जाएगा, ऐसे ही है ना। वन पॉइंट नाइन माइनस टू कर लें तो भी माइनस बनेगा, one point nine nine minus two करें फिर भी माइनस में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन आ जाएगा, ठीक है। तो आंसर में तो आपके पास infinity ही आएगा, बट इस मरतबा माइनस का infinity आएगा। आप पुट भी टू ही कर रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है। दिखने में ये वन ओवर ज़ीरो ही है, बट चूंकि लेफ़्ट साइड थी, नंबर ये छोटे में से बड़ा माइनस कर रहे हैं, तो एक माइनस साथ में एक्स्ट्रा आ जाएगा। तो इसका आंसर बन रहा है जी नेगेटिव infinity, ठीक है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं, बल्कि क्वेश्चन यही है, पार्ट नेक्स्ट है माइनस टू, तो वैसे करना आपको खुद चाहिए, लेकिन चले मैं कर देता हूँ। Limit x approaches minus two from right side, पहले फंक्शन है आपके पास one over x minus two multiply x plus two. Once again minus two की राइट पे माइनस टू से बड़ा नंबर होगा, मतलब माइनस वन पॉइंट नाइन आ जाएगा। मज़ीद करीब आएगा तो माइनस वन पॉइंट नाइन नाइन आ जाएगा। जब आप यहाँ पर इस नंबर को पुट करेंगे तो एक नंबर, अच्छा इसमें मेनली ना, मेनली आपने किस चीज़ के बारे में फोकस्ड रहना है, आपने ये देखना है कि नीचे पॉजिटिव में आ रहा है कि नेगेटिव में आ रहा है। ऊपर तो वन पॉजिटिव ही है, नीचे x माइनस टू का आंसर किस में आएगा बता सकते हैं? एम एक्स माइनस टू का जब आप इसमें माइनस वन पॉइंट नाइन नाइन वगैरह लगाएंगे तो नेगेटिव आ जाएगा, और एक्स प्लस टू का पॉजिटिव आएगा, क्योंकि x जो है वो माइनस वन पॉइंट नाइन नाइन है, ये टू बड़ा नंबर है, टू माइनस वन पॉइंट नाइन नाइन करेंगे तो पॉजिटिव आएगा। तो नेगेटिव मल्टीप्लाई पॉजिटिव क्या होता है? नेगेटिव होता है। तो एक्चुअली में ये one over two minus two ही लिखेंगे, sorry minus two minus two and then minus two plus two, लेकिन साइंस पे आपने फोकस रखना है, तो नीचे नेगेटिव है दिस, इस वजह से इसका आंसर नेगेटिव infinity में आ रहा होगा, ठीक है। अच्छा अब आ जाएं इसके लास्ट पार्ट में, डी पार्ट में, जहाँ माइनस टू की लेफ्ट limit फाइंड करनी है। So limit x approaches minus two from left side, function है one over x minus two x plus two, और माइनस टू की है लेफ़्ट साइड, मतलब माइनस टू पॉइंट वन, फिर माइनस टू पॉइंट ज़ीरो वन, फिर minus two point zero zero one and so on. इसको जब आप अपने नंबर में लगाएंगे ना, एक्चुअली में तो आप माइनस टू ही लगा रहे होंगे, minus two minus two and minus two plus two.
अच्छा इसको भी हम ज़रा दरमियान में कर दें, सॉरी भाई, इसको दरमियान में रखते हैं। तो माइनस टू और माइनस टू जो आप कर रहे हैं, इसका आंसर आपके पास आएगा नेगेटिव में। और माइनस टू प्लस टू, चूँकि ये माइनस टू को आप एक्चुअली में ये नंबर देख रहे होंगे ना, माइनस टू पॉइंट वन है, माइनस टू पॉइंट ज़ीरो वन है, ये भी नेगेटिव में आ रहा होगा, तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएंगे। तो इस ज़ीरो की वजह से इसका आंसर वन ओवर ज़ीरो और वन ओवर ज़ीरो होता है पॉजिटिव infinity. ठीक है, ये तरीका है इसको देखने का। ओके, नेक्स्ट आ जाएं क्वेश्चन नंबर। ओके, सो मुझे चाहिए कि हम ज़रा इसको थोड़ा ऊपर शिफ्ट कर दें ताकि नीचे के क्वेश्चंस के लिए भी इनफ स्पेस मिल जाए हमें। ऑल राइट, इसके भी देखें वैसे ही है, सिमिलर क्वेश्चन आपके पास x over x square minus one. सबसे पहले तो हम फंक्शन को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेंगे। एक्स अप्रोच कर रहा है पहले पार्ट में वन को राइट साइड से, इसको मैं लिख सकता हूँ x over x minus one multiply x plus one. एक चीज़ आप समझ रहे हैं कि जितनी भी limits हैं सब infinite limits हैं, पहले भी बता चुका हूँ, आंसर इनका नेगेटिव में ही, सॉरी infinity ही आएगा। हमने बस ये डिसाइड करना है पॉजिटिव infinity या नेगेटिव infinity. तो हमारा ज़्यादा जो कंसर्न है वो सिंबल्स के साथ रहेगा इसमें। अब देखिए ना, वन को अगर आप राइट से अप्रोच करते हैं तो इसका मतलब है वन पॉइंट वन है, मज़ीद करीब जाएंगे तो वन पॉइंट ज़ीरो वन आ जाएगा, वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन आ जाएगा। तो जब आप माइनस ये नंबर्स पुट करेंगे अपने एक्स में, ऊपर तो आंसर पॉजिटिव में रहने वाला है, ठीक है, नीचे एक्स माइनस वन का आंसर भी पॉजिटिव में रहने वाला है क्योंकि एक्स वन से बड़ा है ना, तो एक्स प्लस वन का आंसर भी बाय द वे पॉजिटिव में ही रहने वाला है, तो सारे पॉजिटिव है, तो आंसर में क्या आएगा, प्लस का infinity. ठीक है, मतलब अगर आप limits लगा भी देते हैं, एक्चुअली में ये इसके इक्वल नहीं है, बस समझाने के लिए लिखा है one minus one one plus one, तो वन ओवर ज़ीरो ये infinity ही आ रहा है। ठीक है, चलें बी पार्ट पे आ जाएं ज़रा, where we have limit x approaches one from left side, function आपके पास है जी x over x minus one x plus one. थोड़ा सा आप वीडियो को पॉज करके इसको खुद से भी करने की कोशिश कर सकते हैं, क्या इसकी limit, क्योंकि वन नेगेटिव साइड से अप्रोच कर रहे हैं ना, तो क्या limit का आंसर होगा। चलिए मैं बता देता हूँ। वन की लेफ़्ट साइड का मतलब है वन से छोटे नंबर होंगे, तो वन से छोटे पॉजिटिव ही होते हैं। ठीक है, तो आपका ऊपर आंसर तो बन रहा है पॉजिटिव में। नीचे जब x माइनस वन करेंगे ना तो छोटे में से बड़ा नंबर करेंगे तो ये नेगेटिव बनेगा, x प्लस वन का आंसर पॉजिटिव में बनेगा, तो पॉजिटिव ओवर नेगेटिव, तो इसका आंसर बनेगा one over zero which is negative infinity in this case, क्योंकि नीचे नेगेटिव आ रहा है। ठीक है, चलें सी पार्ट पे आ जाएं। जब माइनस वन पे आपको limit देखनी है, limit x approaches minus one from right side है पहले, x over x minus one x plus one.
This is equal to ऊपर आएगा नेगेटिव, माइनस वन को आप लेफ्ट करें या राइट करें नेगेटिव ही बनेगा, डिवाइडेड बाय माइनस वन की राइट का मतलब है माइनस वन से बड़ा नंबर, जो कि एक्चुअली में नेगेटिव ही होगा, तो एक्स माइनस वन का आंसर भी नेगेटिव में आने वाला है, ठीक है। इसके साथ में अगर आप एक्स प्लस वन का आंसर देखें इस केस में तो वो हमारे पास आएगा पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि माइनस वन की राइट पे आपके पास होगा माइनस ज़ीरो पॉइंट नाइन, एक नंबर मैं ले रहा हूँ, तो जब आप वन में से ज़ीरो पॉइंट नाइन माइनस करेंगे तो पॉजिटिव आंसर बनेगा। तो ऊपर नेगेटिव है, नीचे भी नेगेटिव है, कैंसिल होकर आंसर इसका पॉजिटिव infinity आ जाएगा, ठीक है। लास्ट पार्ट में माइनस वन की left limit, so we have x approaches minus one from left side, function आपके पास है वही same x over x minus one x plus one. Once again देख लें जी, माइनस वन की लेफ्ट limit है, ऊपर नेगेटिव ही आएगा, एक्स है ना, तो नीचे माइनस वन की लेफ्ट साइड का मतलब है माइनस वन पॉइंट वन या माइनस वन पॉइंट ज़ीरो वन या इसी तरह से। तो ये माइनस वन से एक्चुअली में अगर माइनस में देखा जाए तो ये छोटे नंबर है, ऐसे ही है ना। यहाँ पर लगाएंगे एक्स माइनस वन का आंसर बनेगा नेगेटिव में, और जब आप एक्स प्लस वन में पुट करेंगे तो वन माइनस वन पॉइंट ज़ीरो वन का आंसर भी नेगेटिव में बनेगा। तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, बट ऊपर नेगेटिव आ रहा है, जिसकी वजह से आपका आंसर नेगेटिव में ही रहेगा और इसका आंसर आएगा नेगेटिव infinity. उम्मीद है आपको समझ आ रहे होंगे क्वेश्चंस। एज सच कोई मुश्किल काम नहीं है, साइन आपने डिसाइड करना है और साइन डिसाइड करना भी कोई मुश्किल काम नहीं है। आप देख लें पॉजिटिव साइड से करना है या नेगेटिव साइड से अप्रोच कर रहे हैं किसी भी नंबर को, ठीक है। ये फिर बहुत हम नीचे जा चुके हैं, थोड़ा सा हम इसको ज़रा ऊपर ले आए, फिर सॉल्व करते हैं। Okay, so this is over question number 55 by the way. Exercise है हमारी 2.6 और इसमें x square over two minus one over x function है। limits हमें फाइंड करनी है सबसे पहले ज़ीरो पे right limit. So in our first question limit x approaches zero from right side, right side पे ज़ीरो के पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, ऐसे ही है। तो x square over two minus one over x, all right, zero put कीजिए इसमें तो ज़ीरो स्क्वेयर ओवर टू आ जाएगा, माइनस वन ओवर ज़ीरो, ठीक है। इस माइनस की वजह से ये नेगेटिव infinity इसका आंसर आएगा, ऐसे ही है ना। वन ओवर ज़ीरो infinity होता है, राइट साइड से करें तो भी infinity होगा, बट इस माइनस की वजह से नेगेटिव infinity आ, ठीक है। ऑल राइट, नेक्स्ट पार्ट में ज़ीरो की लेफ्ट limit, बल्कि मैं यूँ करता हूँ, हम इसी को ज़रा कॉपी पेस्ट ना कर लें, बजाय कि एक मरतबा फिर से टाइम लगा कर लिखें, वैसे टाइम तो उतना ही लग गया, खैर।
चलें तो ये हमारे पास है जी इसमें ज़ीरो की Left limit, और ज़ीरो के Left पे होते हैं नेगेटिव में नंबर्स। अब जब आप ज़ीरो का स्केयर करेंगे तो वो पॉजिटिव में हो जाएंगे, बट ये जो वन ओवर एक्स है, ये डिनोमिनेटर में एक्स नज़र आ रहा है, ये नेगेटिव में आएगा। एक नेगेटिव ये और एक नेगेटिव ये, अल्टीमेटली आंसर आपका आएगा पॉजिटिव infinity. ठीक है, दोबारा से देख लें, इस एक्स की जगह पर आपको पुट करना है बेसिकली माइनस का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन या माइनस का zero point zero zero one and so on. तो ये नंबर्स माइनस में है एक्चुअली में, तो एक माइनस ये है और एक माइनस यहाँ से, तो आंसर पॉजिटिव infinity आएगा। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट पार्ट में देखें टू की पावर है one over three, right. So limit x approaches two to the power one over three, आप इसको लिख सकते हैं बजाय कि इस तरीके से लिखें क्यूब रूट। तो फंक्शन आपके पास है जी x square over two minus one over x, बस limit लगा दीजिए इसमें, तो आपके पास बनेगा टू की पावर वन ओवर थ्री, इसकी whole power two divided by two minus one over two power one over three. अच्छा, अब आपने थोड़ा सा काम करना है, थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्चुअली में ये नंबर आप देखेंगे इसके इक्वल ही आ जाएगा, दरमियान माइनस साइन है तो इसका आंसर ज़ीरो आ जाएगा। ठीक है, थोड़ी सी वर्किंग है वो आपने खुद से कर लेनी है, कोई इतना मुश्किल नहीं है। बेसिक अलजबरा के रूल यूज़ हो रहे हैं, बेसिक सेम है, पावर्स आप ऐड माइनस कर देंगे, ऐड सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। लास्ट पार्ट क्या था इसका? हाँ, x approaches minus one, all right, ये भी कोई इतना मुश्किल नहीं है। Limit x approaches minus one over function is x square over two minus one over x, directly minus one लगा दीजिए तो ये बनेगा minus one square over two minus one over minus one, ये बनेगा one over two and this is minus minus plus one, half plus one is होता है three over two, mean one point five, that's it. ठीक है, ऑल राइट, नेक्स्ट है Question 56। सबसे पहले <laughs> थोड़ा सा इसको ज़रा मज़ीद ऊपर ले जाएं, सॉरी टाइम एक्स्ट्रा लग रहा है थोड़ा सा, बट थोड़ा सा और ले जाते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। This is x square minus one and divided by two x plus four. थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन कर लेते हैं ताकि हमारे लिए आसान काम हो जाए। तो आपका जो फंक्शन है उसको मैं बल्कि चाहूँगा सेपरेटली लिख लेते हैं। So x square minus one over two x plus four है, इसको आप लिख सकते हैं x minus one x plus one.
क्या ख्याल है? या प्लस पहले लगा लें, कोई मैटर नहीं करता, लिख सकते हैं ना। और नीचे से भी टू कॉमन ले लीजिए, बाकी बचेगा एक्स प्लस टू। अब हम इस फंक्शन को यूज़ कर रहे होंगे क्योंकि दोनों इक्वल हैं by the way. So in first part, a part, limit आपको इवैल्यूएट करनी है माइनस टू पे राइट साइड से, right limit, and our function is x plus one, I mean sorry x minus one divided by 2 times x plus 2. Okay, all right, so लगाइए जी limit माइनस टू की राइट साइड। मज़ीद अगर इसको आप अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं तो आप रियल लाइन की हेल्प ले सकते हैं। This is over let's say minus two, right side से अप्रोच करना है, यहाँ कहीं माइनस वन होगा तो ये आ जाएगा माइनस वन पॉइंट नाइन, मज़ीद करीब जाएंगे तो minus one point nine nine and इसी तरीके से, ठीक है। जब ये नंबर यहाँ पर पुट करेंगे एक्स प्लस वन में, एक्चुअली में तो आप माइनस टू ही पुट कर रहे हैं ना, माइनस टू प्लस वन ही कर रहे हैं और साथ में माइनस टू माइनस वन ही कर रहे हैं, divided by two multiply minus two plus two. But signs आपके मैटर करते हैं क्योंकि माइनस टू की राइट साइड है और ये है माइनस वन पॉइंट नाइन। इसमें पुट कीजिए तो आपके पास आंसर आएगा नेगेटिव में, पहले माइनस टू और माइनस वन ये भी नेगेटिव में आ रहा है तो ऊपर हो गए दो नेगेटिव, जबकि नीचे टू तो कांस्टेंट था, एक्स प्लस टू का आंसर आपके पास आएगा पॉजिटिव में क्योंकि minus one point nine plus two zero point one बन जाएगा, तो ये आ रहा है पॉजिटिव में, ऐसे ही है। तो ओवरऑल फिर क्या आंसर बनने वाला है इसका, this is over by the way a part, ऊपर भी पॉजिटिव हो गया नीचे भी पॉजिटिव, तो आंसर में पॉजिटिव infinity आ जाएगा, दैट्स इट, ठीक है। चूंकि नीचे ज़ीरो था ना, some number of zero is undefined is infinity. Okay, B part वैसे करना तो आपको खुद चाहिए, लेकिन चलिए हम कर लेते हैं। Limit x approaches minus two from left side, function आपके पास x plus one x minus one divided by two times x plus two. थोड़ा स्पीड तेज़ करते हैं। माइनस टू की लेफ़्ट साइड मतलब minus two point zero one minus two point zero zero one and so on, इस तरह से आप माइनस टू को अप्रोच कर रहे होंगे। तो आपके पास बेसिकली पुट तो अगेन माइनस टू ही कर रहे हैं, minus two plus one and we have minus two minus one divided by two multiply minus two plus two, ठीक है। इसको let me erase it. Alright, so minus two plus one, again minus two point zero one है इसका मतलब है ना, लेफ्ट साइड से अप्रोच करने का मतलब। तो इसका आंसर फिर क्या बनना चाहिए जब इसमें वन आप ऐड कर रहे होंगे?
नेगेटिव में बनना चाहिए ऑफ कोर्स। माइनस टू माइनस वन का आंसर भी आपका नेगेटिव में बनेगा, और नीचे minus two point zero one plus two, तो ये भी आंसर आपका नेगेटिव में ही बनेगा। तो ऊपर नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, जबकि नीचे नेगेटिव है, ठीक है। तो ये बनेगा माइनस का वन माइनस का थ्री, थ्री बन गया थ्री ओवर ज़ीरो, तो ये पॉजिटिव infinity या नेगेटिव, सॉरी नीचे नेगेटिव है, दैट इज़ वाई ये नेगेटिव infinity आ रहा है, ठीक है। अब आपने सेम लाइंस पे वन पे वैल्यूएट करना है और इसी तरह से फिर आपको ज़ीरो पे एवेल्यूएट करना है। ये इतनी मुश्किल नहीं है, बल्कि ये infinite limits भी नहीं है एक्चुअली में। तो जब आप एवेल्यूएट करेंगे ना, एक्स अप्रोच कर रहा है जी वन को राइट साइड से, तो we have x plus one x minus one divided by two times x plus two. Directly limit लगा दीजिए, one plus one, then we have one minus one divided by two times one plus two. चूँकि ये वन माइनस वन ज़ीरो है, जिसकी वजह से सारा कुछ ज़ीरो हो जाएगा। अब आपको ज़ीरो पे Left limit फाइंड करनी है। So in last part over limit x approaches zero from left side, function आपके पास है जी x plus one, we have x minus one divided by two times x plus two. तो लगा दीजिए ज़ीरो फिर इसमें, ये आ जाएगा zero plus one zero minus one divided by two multiply zero plus two. तो नीचे आ जाएगा फोर, ऊपर minus one plus one multiply होकर माइनस वन, तो इसका आंसर बन रहा है simply minus one over four, that's it, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास है आज का second last question, question number 57, इसको देख लेते हैं। फंक्शन वंस अगेन आपके पास ऊपर एक क्वाड्रेटिक टाइप गिवन है, एक्स की पावर है टू, तो पहले आप इसकी ना फैक्टराइजेशन करेंगे। मैं आपको डायरेक्टली लिख देता हूँ ये किसके इक्वल है। आपका गिवन फंक्शन जो है वो इक्वल है जी x minus two x minus one, यानी इसका एक न्यूमरेटर जो है ना उसके ये फैक्टर्स बन रहे हैं, और नीचे से आप एक्स स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं, बाकी बचेगा एक्स माइनस टू। तो हम एक्चुअली में इस फंक्शन को यूज़ करेंगे, इस फंक्शन को यूज़ करेंगे limits फाइंड करने के लिए, ठीक है। तो पार्ट ए को देखिए, इसमें बेसिकली पांच पार्ट्स हैं। एक्स अप्रोच करेगा पहले पार्ट में ज़ीरो को राइट साइड से, एक्स माइनस टू आ जाएगा, साथ में आएगा x sorry x minus one divided by x square x minus two, लगाइए ज़रा ज़ीरो इसमें, तो ये zero minus two, then we have zero minus one divided by zero square time zero minus two. तो ऊपर नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, नीचे क्या आ रहा है ज़ीरो माइनस टू इज़ नेगेटिव, तो इसका आंसर फिर क्या आएगा, नेगेटिव infinity आएगा, ठीक है। नीचे चूँकि ज़ीरो आ गया तो वो टू ओवर ज़ीरो, बट इस माइनस की वजह से नेगेटिव infinity.
बी पार्ट पे आ जाएं जिस पे आपको टू को limit वैल्यूएट करनी है, limit x approaches two और राइट limit वैल्यूएट करनी है। We have x minus two x minus one divided by x square x minus two and ये आ जाएगा जी two minus one, sorry sorry two minus two है बेसिकली ये। Then we have two minus one and then we have two square and two minus two, two minus two. अब आप ज़रा साइन डिसाइड करें, टू माइनस टू का साइन क्या आएगा। टू का अप्रोच कर रहे हैं राइट साइड से। राइट साइड का मतलब क्या होता है? राइट साइड का मतलब एक्चुअली में ये होता है कि आप टू से बड़ा नंबर ले रहे हैं, तो टू माइनस टू का फिर आंसर पॉजिटिव बनेगा, ऐसे ही है ना। और we have the other one <clears throat> sorry two minus one, ये तो ऑफ कोर्स पॉजिटिव बन रहा है, ठीक है। टू माइनस टू का आंसर भी पॉजिटिव बनेगा। तो फिर क्या आंसर बन रहा है इसका? टू पे जब आप इसकी राइट limit वैल्यूएट करते हैं, सो सॉरी एक मिस्टेक कर गए हैं ना हम, जो नहीं करनी चाहिए थी। ओके, वीडियो काफ़ी बन गई है इसलिए मैं अब कैंसिल नहीं करने वाला, यहीं से समझना पड़ेगा आपको भी। देखें टू माइनस टू तो हमारे पास कैंसिल आउट हो रहा है ऊपर नीचे से, इसको करने की एक्चुअली में ज़रूरत ही नहीं है, ऐसे ही है ना। टू माइनस टू आपका कैंसिल आउट हो रहा है। दोबारा आ जाए ज़रा, sorry it's my mistake basically, पहले से ही मुझे देखना चाहिए था। फर्स्ट पार्ट में दोबारा आ जाएं जी, दोबारा आ जाएं। ज़ीरो पे आप बेसिकली limit से वैल्यूएट कर रहे हैं, सॉरी सॉरी वंस अगेन ये हो गया। आप एक्चुअली में ज़ीरो पे limits वैल्यूएट कर रहे हैं ना, और ये आपके पास फंक्शन है x minus two, this is over again x minus two. तो इसको अभी हम कैंसिल नहीं करेंगे, उसकी वजह ये है कि ये हमें साइंस को आ, साइंस के बारे में हमारी हेल्प करेगा, साइंस के बारे में बताएगा। तो ये हमने पार्ट बिल्कुल ठीक किया था, ठीक है। ज़ीरो माइनस टू का नेगेटिव आंसर आता है, ज़ीरो माइनस वन का आंसर जो है वो नेगेटिव आता है, ऊपर पॉजिटिव हो गया, नेगेटिव नेगेटिव, नीचे नेगेटिव है तो आंसर इसका नेगेटिव infinity आ गया, ठीक है। अब आ जाए ज़रा दूसरे पार्ट में। अब हम चूँकि टू पे देख रहे हैं ना, एक्स अप्रोच कर रहा है टू को, तो we can cancel out this, ठीक है। टू पे जब हम limit देख रहे हैं तो ये एक्स माइनस टू है, अल्टीमेटली टू माइनस टू ऊपर भी वही चीज़ बन रही है, नीचे भी वही चीज़ बन रही है, तो अब हम इसको कैंसिल कर सकते हैं। So we can only write x minus one over x square, ठीक है। क्योंकि टू पे limit वैल्यूएट हो रही है, एक्स माइनस टू भी वही सेम हमें वो देगा, क्या कहेंगे साइन, और नीचे वाला एक्स माइनस टू भी सेम साइन करेगा, तो इनको हम कैंसिल कर सकते हैं। अब पहले नहीं कर सकते थे।
ठीक है। ऑल राइट, सो, uh, फंक्शन आपका रिड्यूस हो गया जी, x minus one over x square आ गया। अब आप इसमें टू लगाइए ऊपर, तो we have two minus one divided by two square, तो आंसर में क्या आ रहा है फिर इसका वन ओवर फोर आ रहा है। बट याद रहे ये फंक्शन टू के लिए डिफाइन नहीं है, अगरचे हम उसने हमने इसको कैंसिल कर दिया हुआ है, लेकिन एक्चुअल फंक्शन टू के लिए डिफाइन नहीं था। अब आपने सेम लाइंस पे इसकी राइट limit फाइंड करनी है। अच्छा, कंफ्यूज नहीं होना, ये जो हमने पार्ट अभी किया है इसमें हमने क्यों कैंसिल आउट किया उसके रीज़न आपको बता चुका हूँ। एक्स माइनस टू ऊपर नीचे सेम काम कर रहा था, और दूसरी बात हम टू पे limit फाइंड कर रहे हैं, दैट्स वाई हमने उसको कैंसिल कर दिया था, ठीक है। अब हम करनी है टू पे राइट limit वैल्यू, सेम काम है, कोई डिफरेंस नहीं है। वन लगाइए, सॉरी टू लगाइए, two minus one divided by two square, once again उसका आंसर वन ओवर फोर आ जाएगा, ठीक है। अब वो नेक्स्ट पार्ट में पूछ रहा है डी में, क्या टू पे limit एग्जिस्ट करती है? तो limit तब एग्जिस्ट करती है जब राइट और लेफ्ट limit इक्वल हो जाए। तो यस, इस केस में लेफ्ट और राइट limits इक्वल हैं, तो इसका मतलब है फिर फंक्शन की एक्चुअल limit भी एग्जिस्ट करेगी, ठीक है। क्या था फंक्शन आपके पास originally? Limit x approaches to two, function था हमारे पास x minus two x minus one divided by x square x minus two, तो इसकी limit यस एग्जिस्ट करती है और इसका आंसर आ रहा है जी वन ओवर फोर, ठीक है। आप सेम लाइंस पे इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं। ऑल राइट, बट ये फंक्शन भी थोड़ा सा मैंने पीछे से स्टेप छोड़ा है इनमें, आपने ये फंक्शन एक मरतबा एज इट इज़ ज़रूर लिखना है, देन कटिंग करनी है, देन इस पे आना है, ठीक है। टाइम ऑलरेडी चूँकि काफ़ी हो चुका है तो थोड़े से मैं स्टेप्स जो है वो मिस कर रहा हूँ। अब आप वो पूछ रहे हैं कि ज़ीरो के बारे में आपका क्या ख्याल है, क्या ज़ीरो पे limit एग्जिस्ट करती है? तो आपने ज़ीरो पे देखा था राइट limit इसकी नेगेटिव infinity थी, अब आपने इसकी लेफ्ट limit भी वैसे फाइंड कर सकते हैं, उसका आंसर भी आपके पास नेगेटिव infinity ही आएगा, ठीक है। तो ज़ीरो पे जो एक्चुअल limit हमारे पास आ रही है वो नेगेटिव infinity है, ये आप खुद कर सकते हैं ई पार्ट। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58 में भी सेम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम हमारे पास जो है वो गिवन है स्टेटमेंट। क्या इसमें कोई डिफरेंस है? थोड़ा सा डिफरेंस है डिनोमिनेटर में, देख लेते हैं इसको भी, एक आधा पार्ट कर देता हूँ, बाकी आप खुद ट्राई कर लीजिएगा। सो क्वेश्चन नंबर 58, टाइम हमारा जो है वो ऑलरेडी 27 एंड हाफ हो चुके हैं। चलें खैर, तो इसमें भी आप कैसे लिखेंगे, सबसे पहले तो देख लेना ऊपर फंक्शन आपका जो है वो बन जाएगा x minus two and x minus one, ठीक है। ये फैक्टर बन जाएंगे न्यूमरेटर के, और डिनोमिनेटर में से x कॉमन लेंगे इस मरतबा, बाकी बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर।
ठीक है, तो अब आप एक्स स्क्वायर माइनस फोर को कर सकते हैं, क्या बोला, फर्दर फार्मूला लगाइए इस पर, तो ये बनेगा एक्स माइनस टू, साथ में आ जाएगा x plus two divided by x as it is, और एक्स स्क्वायर माइनस फोर को आप लिख सकते हैं ना x minus two x plus two, ठीक है, सॉरी ये टू नहीं है, ये वन है, दिस इज़ ओवर वन एक्स, ये मैं क्या कर बैठा हूँ, sorry, this is over x minus one, x minus one, ठीक है। तो नीचे है x minus two x plus two, तो एक्चुअली में हम इस फंक्शन को यूज़ कर रहे होंगे टू फाइंड द limits. तो पार्ट ए में अगर आप देखें, जब हमें limit फाइंड करनी है टू पे, बट इसकी राइट limit वैल्यूएट करनी है। एक्चुअल फंक्शन पहले लिख लेते हैं, which is x square minus three x plus two divided by x cube minus four x. अब आप इसकी सिंप्लीफाइड फॉर्म लिख लें, यहाँ से x minus two x minus two cancel हो जाएंगे, तो आपके पास बेसिकली बनेगा जी limit x approaches two from right side, function आपके पास बचेगा x minus one over x times x plus two. All right, two पे राइट limit का मतलब है टू से बड़ा नंबर, तो ऊपर आ जाएगा जी two minus one divided by two, और यहाँ पर आ जाएगा टू प्लस टू, तो ये ऊपर वन बनेगा, नीचे two plus two four, four multiply two is eight, तो आंसर बनेगा one over eight, that's it. ये टू की राइट limit है। अब आ जाए माइनस टू पे, माइनस टू की भी राइट limit ही है हमारे पास। So limit x approaches negative two from right side, function actually में तो यही है, आपने पहले लिखना है फिर उस पर जाना है, तो मैं डायरेक्टली दूसरा वाला फंक्शन ही लिख देता हूँ, ठीक है, बट आपने शुरू से ही शुरू करना है। फंक्शन आपके पास है जी x minus one divided by x multiply x plus two. जब आप देखें माइनस टू माइनस वन पुट करेंगे, नीचे आ जाएगा minus two and then minus two plus two, ठीक है। ऊपर आपका आंसर आ रहा है नेगेटिव में, नेगेटिव में which is minus three basically, और नीचे आ रहा है माइनस टू नेगेटिव, मतलब एक नेगेटिव आ रहा है, और चूंकि माइनस टू की राइट साइड है, माइनस टू की राइट साइड, लेट्स से ये माइनस टू है आपके पास, ये माइनस वन होगा, राइट साइड का मतलब है माइनस वन पॉइंट नाइन नाइन, जब उसमें टू ऐड करेंगे तो वो पॉजिटिव आ जाएगा, क्या ख्याल है। तो नीचे नेगेटिव और पॉजिटिव मल्टीप्लाई होंगे, तो नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल, तो ये ज़ीरो, नीचे चूंकि एक और नेगेटिव भी है, दिस बेसिकली माइनस टू, ये भी कैंसिल हो जाएंगे, तो आंसर में पॉजिटिव infinity, ठीक है। अब आपने सेम लाइंस पे क्या करना है, ज़ीरो पे इसकी लेफ़्ट limit फाइंड करनी है। मैं आपको बता देता हूँ, चलें एक आधा स्टेप लिख भी लेते हैं हम। We need to find limit x approaches zero from left side, function में यही लिखने वाला हूँ, x minus one over x multiply x plus two.
ठीक है, तो ये आ जाएगा zero minus one divided by zero और ज़ीरो प्लस टू। देखें ऊपर है ये नेगेटिव, नीचे ज़ीरो की चूँकि लेफ़्ट से आप अप्रोच कर रहे हैं तो ज़ीरो के लेफ़्ट पे होते हैं नेगेटिव में नंबर्स, तो ये आ जाएगा नेगेटिव ओवर, ये भी नेगेटिव है, बेसिकली तो ज़ीरो है लेकिन एक्चुअली में नेगेटिव साइन दे रहा होगा ये, क्योंकि ज़ीरो की लेफ़्ट साइड है और ज़ीरो के लेफ़्ट पे होते हैं नेगेटिव नंबर्स, और ज़ीरो प्लस टू का मतलब है पॉजिटिव नंबर्स। तो ये नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल, अल्टीमेटली आपके पास जो आंसर बनेगा इस ज़ीरो की वजह से वो पॉजिटिव infinity बनेगा। थोड़ा सा है ना कंफ्यूजिंग, बट आपको बता चुका हूँ ऊपर एक नेगेटिव साइन आ रहा है, एक साइन नीचे नेगेटिव का आ रहा है, तो इस वजह से दोनों कैंसिल आउट होकर आंसर आपका पॉजिटिव infinity बनेगा। डी पार्ट में आ जाएँ, वन पे limit फाइंड करनी है। वन पे जब आप फाइंड करेंगे तो चूंकि आपके फंक्शन में ऊपर एक्स माइनस वन है तो ये वन माइनस वन ज़ीरो आ जाएगा, zero over any number is zero, तो उसका आंसर ज़ीरो आ रहा है। डी पार्ट में मैं अगर डायरेक्टली लिखना चाहूँ तो इसका आंसर ज़ीरो आ रहा है, सिंपल। ज़ीरो पे limit क्या होगी जी? ज़ीरो पे limit Left आप फाइंड कर चुके हुए हैं, राइट भी कर लीजिए, और राइट limit का आंसर आपके पास आएगा नेगेटिव infinity. अब ये छोटा सा टास्क आपके लिए, नेगेटिव कैसे आएगा, ठीक है, ये कर लें, चलें बाकी इतने सारे कर लिए हैं, ये भी कर लेते हैं। तो limit x approaches zero from right side, function देखें शुरू में मैं फिर बता रहा हूँ आपने यही लिखना है क्योंकि एक्चुअल फंक्शन ये है, सिर्फ limit फाइंड करने के लिए हमने इसकी सिंप्लीफिकेशन की है, अदरवाइज़ फंक्शन आपका चेंज नहीं हुआ। तो this is actually equal to limit x approaches zero from right side, function आपका सिंप्लीफिकेशन के बाद बना था x minus one over x times x plus two. लें जी, ज़ीरो की राइट का मतलब है ज़ीरो के राइट वाले नंबर्स, और ज़ीरो के राइट पे होते हैं पॉजिटिव नंबर्स। पुट तो आप ज़ीरो माइनस वन ही करेंगे, नीचे भी एक ज़ीरो आएगा और ये आ जाएगा ज़ीरो प्लस टू। ऊपर आ रहा है नेगेटिव, नीचे आपके पास आ रहे हैं जी दोनों नंबर पॉजिटिव में, ज़ीरो का मतलब भी पॉजिटिव है और ज़ीरो प्लस टू का मतलब भी पॉजिटिव है, तो ये आएगा इसका answer negative infinity, negative infinity. ठीक है, ज़ीरो की Left limit पॉजिटिव infinity आई, जबकि ज़ीरो की राइट limit आ गई नेगेटिव infinity. क्लियर है? तो ज़ीरो फिर एक्चुअल limit इसकी एग्जिस्ट नहीं करती। वैसे भी यहाँ से पता चल रहा है infinity है तो limit एग्जिस्ट वैसे ही नहीं करेगी। ठीक है, तो ये आपके क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट छः क्वेश्चन आज हमने किए हैं। अगर कहीं से कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे से ज़रूर पूछिएगा। ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग ज़रूर है, लेकिन अगर आपको एक दो क्वेश्चंस पहले सही समझ लगे थे तो बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। ठीक है, तो आज के लेक्चर थोड़ा लेंथी भी हो गया, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होती है, Question नंबर 59 से हम स्टार्ट करेंगे। सो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you very much.